Hi everyone, welcome back to the React.js Hindi video tutorial और इन वीडियो tutorial में हम बात करेंगे कि हम alert boundaries कैसी use कर सकते हैं react के अंदर So सबसे पहले हम steps देख लेते हैं इस video के अंदर हम perform क्या क्या करेंगे So सबसे पहले हम theoretical part देखेंगे, alert boundary का फिर हम एक user component बनाएंगे, एक alert boundary component बनाएंगे और user component के अंदर एक custom error बनाएंगे और उसके बाद मैं code write करेंगे और उसको test करेंगे So now let's start with the code सबसे पहले मैं users वाला page बनाता हूँ So users.js में component बना लेता हूँ RCC react code snippet use करता हूँ ताकि time बच जाए हमारा और सबसे पहले मैं यहाँ पर h1 tag ले लेता हूँ और इसके अंदर लिखता हूँ मैं user component ठीक है और इसको मैं app के अंदर में import करता हूँ So उसके लिए मैं लिखता हूँ import user from backslash with users और user को मैं यहाँ पर इस तरह के सब import कर लेता हूँ अब मैं इसके अंदर एक custom error बनाने वाला हूँ ताकि हमें बता चले है कि हम किस तरीके errors को handle करते हैं और उसके बाद में react boundaries हमारे कहां पर काम आते हैं So react boundaries के actually होता क्या है कि हमारे पास कोई भी a snippet of code होता है उसके अदर कभी हमें error आ जाती है तो उसको handle करने के लिए हम कोई custom page दिखाते हैं तो उसको basically हम error boundaries कहते हैं react के अंदर तो अभी के लिए मैं user वाले component है उसके render के अंदर में if condition लगाता हूँ if true let's say कि true है तो यहां पर क्या आ जाएगा throw new error और यहां पर कुछ भी मैं message देता हूँ जैसे कि custom error अब जब इसका हम output देखते हैं screen का तो अभी हमें आप यहां पर देख सकते हूँ कि यहां पर error आ रहा है यहां पर जैसे ही मैं आप इस icon को ध्यान रखेगा को कि यह अभी मैं आने वाले में use बताऊँगा कुछ जैसे इस पर click करते हैं हम ब्लैंक screen दिखाए देती है इस component के अंदर हम थोड़ा सा यह भी देखें कि हम ब्लैंक page की वजाए हम कुछ यहां पर कुछ code आ जाए यहां पर कुछ कुछनम ऐसे जल दें अब मैं एक और page create कर रहा हूं यहां पर और उस page का नाम है Error Bound आप कुछ भी नाम रख सकते हैं इस page का RCC और अब मैं इसके अंदर सबसे पहले मैं constructor यूज करूँगा और उसके अंदर मैं super method कौल करूँगा super method कौल करने के बाद मैं यहां पर state define करूँगा उसके लिए यूज करूँगा this.state और यह एक object रहेगा object के अंदर मैं एक error नाम से state लेता हूं जो की by default null या फिर undefined रहेगी अब इतना करने के बाद में अब मैं यहां पर एक static life cycle method यूज करूँगा और उसके नाम है get drive state from errors so just type it get drive और drive के अंदर जो drive रहेगा उसका D capital से start होगा उसके बाद में state from error basically यह हमारा पुरा पुरा camel के इसके अंदर है और इसके अंदर मैं यहां पर return करूँगा एक object जिसके अंदर रहेगा state का नाम so state का नाम अभी हमारा array और यह यहां पर true हो जाएगी that means कि जैसे ही state को कुछ error मिलेगा तो हमारी error true होगी है यहां पर अब मैं यहां पर एक condition लिखता हूँ this.state.error अगर true है तो यहां पर एक h1 tag ले लूँगा मैं और इसके अंदर लिखता हूँ custom page for error handling ठीक है और else अगर ऐसा नहीं है अगर सब कुछ ठीक है तो हम यहां पर लिखेंगे this.props.children children क्यों रिखा क्योंकि हमने सब कुछ इसी error जो bound class है इसको हमने parent class बना देना है अभी so अभी just swap this app के अंदर आते हैं और यहां पर मैं import करता हूँ error bound को import from error bound और यह import होगा error bound so perfect अब इसका मैं एक रैपर बना देता हूँ जो की user के around होगा तो यह kind of parent बन जाएगा और parent बनने के बाद में जो भी हमारे component होगे इसके अंदर पास करेंगे तो ऐसे props और children जाएगे अब मैंने यहाँ पे इसको as in children पास कर लिया ठीक है मैं इसको refresh करकर देखता हूँ आपको एक बार यहाँ error message दिख रहा है बट उसके बाद में यहाँ पे custom error आ जाता है reason being क्योंकि यह development build है और development build के अंदर ऐसा होता है और जैसे ही हम यह close वाला click icon क्लिक करेंगे आपको exact error दिख जाएगी क्योंकि react आता है कि जब आप development build के में काम करें आपको as a developer काम करें तो आपको error भी दिखना चाहिए और जैसे ही आप इसको production build के उपर लेक्या होगे आपको just यह error दिखेगा आपको custom error नहीं दिखने वाना so this is all about the error boundaries in react कोई question है या कोई query है आपका opinion है so मुझे comment box में comment कर सकते thanks for watching this video bye-bye